नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अबेपरताप और आप देख रहे हैं AP Drawing तो प्यारे दोस्तों आज हम आपको दुनिया का सबसे आसान तरीके से रेगिस्तान का जहाज यानि ऊट का चित्र बनाना सिखाएंगे जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुँ सही सुना बस आप जल्दी से मारकर पेपर पैंसल उठा लीजिएगा और हमारे साथी बनाना शुरू कर दीजिए यहाँ पर आपको एक बड़ा सावरन लिखना होगा है हिंदी का इधर से ऐसे ले जाएंगे एक स्टेट लाइन आप इधर ऐसे ड्रॉ कर दीजिएगा इस तरह आपको सावरन लिखना होगा फिर दोस्तों यहीं से दिखिएगा नीचे के साइड में आपको इधर एक लेक बनाना है पहले यहां से यू ले जाएंगे इसको करिएगा नीचे की तरफ यहां से ऐसे फिर आगे बढ़ा देंगे यहां पर ऐसे मिला दीजिए और इधर से दोस्तों आप इधर ऐसे ले जाएंगे हलका सा यहां से आगे बढ़ाईए पिर दर से line draw करते हुए यूं ले जाएंगे इसको आगे की तरफ ऐसे बढ़ा दीजिएगा इस तरह आप leg बना देगे leg बनाने के बाद एक leg आपको इदर भी बनाना होगा यहां से यूं ले जाएंगे इसको आगे बढ़ाईए यहां पर मिला दीजिए अब दोस्तों, यहीं से आपको ऐसे हलका सा अंदर करते हुए यहां से बाहर ले जाएंगे, फिर इसको उपर की तरफ बढ़ाएगा बगल से आपको लेक बनाना है एक लाइण इदर ड्रॉख करेंगे एक लाइण यहां पर ड्रॉख करेंगे आगे बढ़ाईए यहां पर ऐसे कर दीजिए यह वाला पॉर्शन आप उपर की तरफ ले जाते हुए, और उपर ले जाएंगे, यहांसे ऐसे बढ़ाईए, पिर दोस्तों, यहांसे आपको इधर से बढ़ाईए नीचे करना होगा, इसको तोड़ा सा और अंदर ले रवाला हिस्ता हो जाएगा और इसको लाकर आप इस लेग साथ ऐसे टच कर दीजिए अगर आपको पता है उट को इंग्लिश में क्या बोलते हैं तो आप हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा यह वाला पूर्शन आप अलका सा अगे बढ़ाईए पहले यहांस ऐसे लाइन और इसको अंदर की तरफ ऐसे बढ़ा देंगे, इधर से यूँ बढ़ाईए, एक छोटा सा पॉइंट लगा दीजिए, और इधर आप एक वी लेटर लिकर ऐसे आई बना दीजिएगा, यहां से डबल लाइन ड्रो करेंगे, इधर भी ऐसे आप डबल लाइन ड्रो करिएगा नीचे की तरफ आप इधर से डबल लाइन बढ़ाते हुए, इसको उपर के साइड में यूँ बढ़ाएंगे, और इधर आप बैठने वाला बना दीजिए, इधर से ऐसे करिए, इसको करिएगा यूँ डबल, डबल हो जाने के बाद दोस्तों, यहां से एक लाइन ड्रो कर करिए, इधर से लाइन को आगे के साइड में बढ़ाते जाईएगा, अब हमें इधर बना देना है, एक ट्री बनाना है, इधर से लाइन डो करिए, एक लाइन यहां पर, एक उपर, एक इधर, और यहां से आप ऐसे बनाएए, इधर भी बना दीजिएगा पत्तियां, को लाइक शेयर जरूर करिएगा और आपका कोई भी सुझा हो दोस्तों तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा